नमस्कर सभी पसुपालक भाई यू को मनीश्टरड की तरप से बहुत बहुत सवागत है आपके अपने यूटूब चैनल पर सवागत करता हूँ आपका और जोपसुपालक भाई आज मारी इस वीडियो को पेलिवार देख पार है वो आपके अपने इस चैनल को सब्सक्रेब करें पास लगे बेल आइकिंग को भी प्रेश जरूर करें तांक कि आने वाली सभी नहीं वीडियो की नोटिविकेशन है वो आप तक सबसे पहले पहुंच सकें आज की जो ये वीडियो कवर करने के लिए पहुंचे हैं सही राम भाई के फारम पर और आज की वीडियो मां वो दो टोप क्वालिटी की गाई दिखा रहे तो आप वीडियो को एंड तक जरूर देखें अगर आपको वीडियो पसंद आती है था वीडियो को आगे से आगे से जरूर करें आगे की जो प्रोपर जानकरी है के करके गाई भी आपको चला कर दिखाएंगे और साथ में ग अगर डिस्टिक विकान एरिस्टेट राजस्तांग है और अपने मोबाइल नमबर 74-26-08-70 ठीक है ये अपने कॉंटेक्ट नमबर है हाँ जी और आज की वीडियो में कितनी गाई बिकरी के लिए अवेलिबल हैं? आज की वीडियो में दो गाई ठीक्री के लिए है जी ठीक है दो गाई दोनों ये टॉप क्वालिटी की हैं? हाँ जी दोनों ये टॉप क्वालिटी की हैं ठीक है अगर कोई 22 पर करके गाई खरी देने आना चाहता है दिलवा देंगे? बिल्कुल दिलवा देंगे जी ठीक है गाये जो दोनों भी आई हुई है जी के दोनों गाये जो ताजा भी आई हुई है जी के एक एक करके डीचेल देते है हाँ जी सबसे पहले नमबर पर जो ये गाये दिखा रहे हैं इसके बारे हम बताएं यह बाई साब, चार दाउत है पहले व्यात की बचड़ी है ठीक है, फर्स्ट टाइमर है और मुह से चार दाउत है व्यात है हाँ जी हाइट लेंध अवो काफी एक्स्ट्रा हाइट के साथ यह गाए जैसे तीसरे चोते व्यात होती है उतनी बड़ी आईट है पहले ही व्यात में ठीक है और साथ सबाउ के बिल्कुल साथ सबाउ किया जी यह देखो बिल्कुल साथ सबाउ किया जी ठीक है, कोई दिकत नहीं है, कैसे ही आते है जो आटर पर लगाओ, कोई दिकत नहीं है, बात कि थणों की बीच में गेप हैं, वो भी आप देख सकते हैं, चारो कुंटों पे हैं, चारो थण लगें, और साथ में ये वाला बच्चा कितने दिन की होगी B.I.E. और कितना दूद मोके पर तयारे हैं, मोके पर दूद होगा 17-18 लीटर और 5 वा दिन है आज B.I.E. को, ठीक है, पांस दिन की B.I.E. और 17-18 लीटर तैयार हो दूद, चमता कितनी तक रेने वाड़ी हैं, 22-23 लीटर दूद देना चाहिए, आप बड़े ही अराम से, ठीक है, जर्सी और साहिवाल का मिस्रेना क्रोस ब्रीड के सकते हैं, जो और का साइज है चलती हुए गाई का वो भी आप देख सकते हैं, और हाइट लेंथ है, मैंन जो हाइट काफी बड़ी है, और पतली चमडी की गाई है, इसा नहीं है कि बारी मोती चमडी की है, और फेंट परसेंट है जो इस परकार की गाई की, हाँ जी काफी अच्छे रेनेवाले फेंट परसेंट है जी इसके भी, बिल्कुल जी क्रोस बरीड की गाए, क्रोस बरीड के ना मानेगी सर्दी, ना माने गी गर्मी, दोनों में बिल्कुल परफेक्ट रहेगी, ये ऐ, तीके, ऑँर रेट बता होगई इसकी, तीके, ईंच्छुक वाहिर होगा ले जो ये गाई दिखा रहे हो इसके बारे हम बताएं डीटेल से ये बाई साथ तीसरे बियाँ तो भी आई है ठीक है मोक्के पर अभी 20 लिटर दू उत्यार है कब की भी आई है? हो भी 5-6 दिन की भी आई है भी ठीक है 5-6 दिन की भी आई है और साथ में जो ये वाली बचडी है बचडी है साथ में ठीक है एक पलस पॉइंट इस गाई में ये भी है कि ये बचडी है जो काफी सुन्दर बचडी है साथ में फीमेल काप है बहुत सुन्दर है बचडी काफी अच्छी है साथ में जो भी भाई गाय खरीदेगा उसको 5,000 रुपे गाय में से कम कर देंगे बचडी हम रख लेंगे फिच्छे ठीक है 5,000 रुपे एकी 5-6 दिन की बचडी रख लेंगे 5,000 रुपे एकी बचडी की कवालिटी है जो काफी अच्छी है हमाज से भी विटर है बचडी की क्वाल्टी बिलकुल जी बाकि जो अटरफर उबरी उटर से हैं वो भी आपको साप साप वीडियो में सप्रस्ट दिखाई दे रही है काफी अच्छी है और जो थणों का साइज है वो आप देखिए मुठिया थाना पूरा और हाइट लेंथ है गाई की दोनों गाई है जो पूरी की पूरी बड़ी हाइट के साथ है 20 लीटर दूद मोखे पर त्यार है फिला है हाँ जी 20 लीटर दूद मोखे पर त्यार है हाँ जी कोल कर चला दो बाकी आप देख सकते हो अडर जो आगे से लेकर पिछे था एक टैंक साइज अडर जी से बोला जाता है वो अडर आइस में बिल्कुल जी काफी है जो पतली चमडी की गाई और जो मिले कवेन है गाई की वो आपको दिखाना चाहिए कि रोकना एक बार यह देखिए मिले कवेन है वो काफी अच्छी गाई की और बिल्कुल जो एक दूद वाले पसू में इस पेस्ट करता है कि दूद वाला पसू है के नहीं वो जीता जाता उधारना आपके सामने कि अधर पर जो इसी है बाकि जो थणों का साइज है जो मिले कवेन है वो भी आपको साप साप दिखाई देरी हाइट लेंध गाई की काफी बड़ी है और साथ में भी पलस पॉइंट बचडी बाकि अधर पर उबरी विनस है वो भी आपको एक बार इस तरफ से भी दिखाना चाहूंगा गाह में भी भाई साप क्वाल्टी बहुत है बिल्कुल जी पूरे मुठी अथाना दोहरा मुठी अथान जी से बोला जाता है यह देखो बिल्कुल साथ सबाव की गाई है जी कोई अधर मटेड़ा पन नहीं है ना बाई छोटे बाउ की गाई खरीदना चाहता है उसको दिल्वा देगे जैसे कि यहोगी 40-45 के सम्थिंग पचास के आसपास की बिल्कुल दिल्वा देगे बाई साथ ठीक है हर बरीड की गाई हर बरीड की गाई मिलती है ठीक है बाकी आज की हमारी वीडियो कैसी लगी आप कमेट करके जरूर बताएं आज की वीडियो में ये दो काफी अच्छी गाई बिकरी के लिए अवेलेबल है जो भी भाई खरीदना चाहता है आप इन से संप्रक कर सकते हो बाकी आज की हमारी वीडियो कैसी लगी आप नीचे कमेट करके जरूर बताएं वीडियो देखने के सभी भाईयों का बहुत बहुत धन्यवाद मिलते है इसी परकार की कोई जल्दी नई वीडियो के साथ